Hello students, VALLEY PUBLIC SCHOOL के कक्षा नौवीं के सभी विद्यार्थियों को शुभ प्रभात, गुड मॉर्निंग। आशा करता हूँ आप लोग कुशल मंगल होंगे। ठीक है, तो पिछली कक्षा में मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों की क्षितिज भाग एक में प्रथम पाठ जो दो बैलों की कथा है उसके ऊपर मैंने चर्चा किया था, जिसमें इस पाठ में दो बैलों की कथा अर्थात दो बैलों की कहानी है, जिसका वर्णन मैंने प्रथम लेखक परिचय के रूप में आप लोगों को बताया था। लेखक यानी मुंशी प्रेमचंद जी के बारे में। <clears throat> मुंशी प्रेमचंद जी के बारे में उनका जीवन परिचय, पूरा जो उनका जीवन का विवरण है वो मैंने आप लोगों को एक एक करके विस्तार पूर्वक आप लोगों के समक्ष रखने का कार्य किया है। ठीक है, आशा करता हूँ कि आप लोगों को भी बहुत सारी बातें समझ में आ गई होंगी। ठीक है, तो पाठ की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं, अग्रसर बढ़ते हुए हम लोग आज प्रारंभ करते हैं। इसमें कुछ भाग है, दो तीन भाग करके मैं आप लोगों को बताऊंगा और पूरी कहानी को आपके समक्ष रखने का प्रयास करूंगा। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं हम लोग इस पाठ में। इसमें क्या कहा गया है, इस पाठ में दो बैलों की कथा का वर्णन किया गया है। दो बैल हैं, हीरा और मोती, और उनका जो मालिक है, जो किसान है, है ना, जो कृषक समाज से है, क्योंकि भारत एक कृषि प्रधान देश है। और इस पाठ में जो है मुंशी प्रेमचंद जी ने किसानों की भूमिका को, उनकी अहम भूमिका का वर्णन किया है और बताया है कि किस प्रकार से जो किसान होते हैं वो भारत के लिए एक हीरे, एक जो हीरा होता है, जो कीमती हीरे के समान माना जाता है, जो बहुत ही अनोखे होते हैं और वो सभी के लिए एक जीवन यापन के रूप में एक नया मार्ग अपनाने के लिए वो प्रेरित करते रहते हैं। ठीक है, तो दो बैलों की कथा के माध्यम से यहाँ बतलाया गया है। आगे क्या हम लोग देखते हैं। ठीक है, इसमें कहा गया है कि लेकिन गधे का एक छोटा भाई और भी है और उससे कम ही गधा है और वह है बैल। यहाँ पर गधा जो सीधा साधा जानवर है, ठीक है, सीधा साधा पशु है, लेकिन गधे को हम लोग बेवकूफ का जब दर्जा देते हैं, किसी भी व्यक्ति को जब हम लोग बेवकूफ कहना रहता है तो हम लोग उसे गधा कहते हैं। लेकिन यहाँ पर गधा का एक और भाई है और वो है बैल। ठीक है, जिस अर्थ में हम गधे का प्रयोग करते हैं कुछ उसी से मिलते जुलते अर्थ में बछिया के ताऊ का भी प्रयोग करते हैं। ठीक है, कुछ लोग बैल को शायद बेवकूफों में सर्वश्रेष्ठ कहेंगे, यानी बैल जो है ना, बेवकूफ का जब दर्जा होता है, बेवकूफ का जब नाम लिया जाता है तो गधे को शामिल करते हैं, लेकिन गधे से भी जो सबसे बेवकूफ में सर्वश्रेष्ठ है, सबसे ऊपर माना जाता है, वो है बैल। मगर हमारा विचार ऐसा नहीं है। बैल कभी-कभी मारता भी है, कभी-कभी अड़ियल बैल भी देखने आता है और कई भी रीतियों से अपना <clears throat> असंतोष प्रकट कर देता है। अतएव उसका स्थान गधे से नीचा ही माना जाता है, ठीक है? सर्वश्रेष्ठ तो माना जाता है, लेकिन गधे से नीचा। झूरी काशी के दोनों बैलों के नाम थे हीरा और मोती। इस पाठ में प्रेमचंद ने किसान का ज़िक्र किया है और उस किसान का नाम है झूरी और काछी, ठीक है? और उसके दो बैल हैं, हीरा और मोती। एक का नाम है हीरा और दूसरे का नाम है मोती। दोनों पछाई जाति के थे। देखने में सुंदर, काम में चौकस। देखने में सुंदर, काम में चौकस। और दोनों किस जाति के थे? पछाई। तो यहाँ पर जो है, आप लोगों को एक बात जो है असमंजस स्थिति में लाकर खड़ा कर दिया होगा। या आप लोग सोचते होंगे कि पचाई क्या होता है? पछाई एक प्रकार से जाति होता है, जिस प्रकार से मनुष्य में जाति धर्म के आधार पर बांटे गए हैं, है ना? कोई अलग जाति का है, कोई अलग धर्म का है, उसी प्रकार जानवरों में, पशुओं में भी अलग अलग जातियाँ होती है जो पछाई। पछाई एक प्रकार से पशुओं की जाति का एक नस्ल होता है, ठीक है? उसको कहा जाता है पछाई, ठीक है? फिर यहाँ पर देखिए, चौकस ढील में ऊँचे बहुत दिनों साथ रहते, दोनों में भाईचारा हो गया था, ठीक है? दोनों आमने सामने या आपस बैठे हुए एक दूसरे से मुख भाषा में विचार विनिमय करते थे। मुख भाषा में, ये लोग मुख भाषा में बात करते थे और विचार विनिमय यानी विचारों का आदान प्रदान। विचार विनिमय का अर्थ होता है विचारों का, बातों का आदान प्रदान करना। एक दूसरे के मन की बात कैसे समझ लेते थे, हम नहीं कह सकते। अवश्य ही उनमें कोई ऐसी गुप्त शक्ति थी जिससे जीवों में श्रेष्ठता का दावा करने वाला मनुष्य वंचित है। <coughs> जीवों में सबसे सर्वश्रेष्ठ किसे माना जाता है? मनुष्य को। और मनुष्य भी ये चिंता कर रहा है, सोच रहा है कि आखिर जो जानवर है, जो पशु है, वो किस प्रकार से अपनी मुख भाषा में बात करते हैं और वो लोग कैसे समझ जाते हैं कि कौन क्या कह रहा है और कौन क्या कहना चाह रहा है। ठीक है? उसके बाद दोनों एक दूसरे को चाट कर और सूंघ कर अपना प्रेम प्रकट करते। कभी कभी दोनों सींग भी मिला लिया करते, विग्रह के नाते से नहीं, केवल विनोद के भाव से। यहाँ पर दो शब्द है, विग्रह और विनोद। तो विग्रह का क्या अर्थ होता है? विग्रह का अर्थ होता है अलगाव, है ना? अलगाव मतलब अलग हो जाना, दूर हो जाना। और विनोद विनोद का अर्थ होता है प्रेम के भाव से मिलकर, है ना? यहाँ अलग होने के नाते से नहीं, बल्कि मिलकर प्रेम भाव से दोनों आपस में सींग मिला लिया करते थे, ठीक है? आत्मीयता के भाव से जैसे दोनों में घनिष्ठता होते ही धौल धप्पा होने लगता है, दोनों में मिलाप होने लगता है। इसके बिना दोस्ती कुछ फुसफुसी, कुछ हल्की सी रहती है, जिस पर ज़्यादा विश्वास नहीं किया जा सकता। जिस वक्त ये दोनों बैल हल या गाड़ी में जोत दिए जाते हैं, गर्दन हिला हिला कर चलते, उस वक्त हर एक की यही चेष्टा होती थी कि ज़्यादा से ज़्यादा बोझ मेरी ही गर्दन पर रहे। यानी दोनों जब एक स्थान पर रहते थे, दोनों जब एक ही नाद में भोजन करते थे, तो दोनों में आपस भाईचारा रहता था, प्रेम रहता था। जिस प्रकार एक भाई भाई में होता है, एक बहन बहन में होता है, है ना, एक पिता का एक पुत्र का और एक पुत्र का अपने पिता के प्रति, माता के प्रति जो प्रेम भाव होता है ना, उसी प्रकार यहाँ जानवरों में भी, पशुओं में भी देखिए किस प्रकार से प्रेम भाव प्रकट हो रही है। ठीक है, उसके बाद दिन भर काम करते, दोपहर या संध्या के दोनों खुलते तो एक दूसरे को चाट चूट कर अपनी थकान मिटा लिया करते। नाद में खली भूसा पड़ जाने के बाद दोनों साथ उठते, साथ नाद में मुंह डालते और साथ ही बैठकर एक मुंह हटा लेता तो दूसरा भी हटा लेता। ठीक है, संयोग की बात, झूरी ने एक बार गोई को ससुराल भेज दिया। झूरी जो है इसका मालिक का नाम है, दोनों बैलों का मालिक का नाम झूरी और काची। और अचानक से जो है ना दोनों बैलों को वो अपने ससुराल भेज देता है। यहाँ किसकी ससुराल की बात हो रही है? बैलों के ससुराल नहीं, यहाँ झूरी अपना ससुराल है ना बैलों को भेज देता है। लेकिन बैलों को क्या मालूम वो क्यों भेजे जा रहे हैं। बैल ये सोचने लगते हैं कि हमारा जो मालिक है हमें किस लिए किसी दूसरे के हाथों भेज रहा है, ऐसा लगता है मानो वो हमें बेच रहे हैं। ठीक है, मालिक ने हमें बेच दिया है, अपना यो बेचा जाना उन्हें अच्छा लगा या बुरा कौन जाने, पर झूरी साले गया को घर तक गोई ले जाने में दांतों पसीना आ गया। गया झूरी के जो साला है उसका नाम है गया। ठीक है, और वो दोनों बैलों को ले जाता है, लेकिन बहुत ही परिश्रम से, बहुत ही कष्ट से दोनों को हाँकते हुए बाएं दाएं भागते, पगहिया पकड़कर आगे से खींचता तो दोनों <coughs> पीछे की ओर जोर लगाते, मारता तो दोनों सिंग नीचे करके हुंकारते। अगर ईश्वर ने उन्हें वाणी दी होती, उन्हें बोली दी होती, आवाज दी होती, तो झूरी से पूछते तुम हम गरीबों को क्यों निकाल रहे हो। यानी वो गरीबों से पूछते, सॉरी, वो अपने मालिक से पूछते कि मालिक हमें क्यों निकाल रहे हो, क्या हमने तुम्हारी सेवा करने में कोई कसर उठा रखी? अगर इतनी मेहनत से काम ना चलता था तो और काम ले लेते, हमें तो तुम्हारी चाकरी में मर जाना कबूल था। ठीक है, हमने कभी दाने चारे की शिकायत नहीं की, तुमने जो खिलाया वह सर झुकाकर खा लिया, फिर तुमने हमें इस जालिम के हाथों क्यों बेच दिया। यानी वो अपने मालिक से कह रहा था, वो कह रहा था, दोनों बैल सोच रहे थे कि अगर मेरे पास वाणी होती, अगर भगवान ने मुझे वाणी आवाज दी होती, तो अब मैं अपने मालिक से पूछता कि हमारे काम में कोई कमी हुई है जो तुम इस जालिम के हाथों अर्थात किसी दूसरे के हाथों बेच रहे हो। ठीक है, तो ऐसी मंशा दोनों बैलों की थी, दोनों बैल आपस में सोच रहे थे। ठीक है, तो इस वीडियो के माध्यम से अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।